हेलो दोस्तों मेरा नाम है प्रहूर्ट और आप देख रहे हो cat workshop चैनल इस AutoCAD के tutorial वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ block editor के बारे में और dynamic blocks के बारे में यानि कि हमें block अगर हमें कोई बनाया है तो इसको edit कैसे करना है और dynamic block के बारे में हम अभी जानेंगे लास्ट वीडियो में मैंने आपको design center और tool palette के बारे मताया था अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसको जरूर से जरूर देखिएगा तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं subscribe करें catworkshop channel को और साथ की bell icon को press करें जिससे कि आप हमारी कोई भी वीडियो विस्स न करें and also don't forget to follow us on instagram and facebook so जो पहला आपका topic है यह है block editor, block editor पहले होता क्या है इसको हम बता जिता है आपको कि अगर आपने मालेज़ कोई भी एक block बना रखा है block बनाने के बाद उसमें आपको कोई भी changes करने है तो हम यहाँ पर फिर block editor का use करता है for example मैं यहाँ पर एक block insert करा लेता मैंने control to the wire design center हमार open हो गया और यहाँ से मैंने इस तरह से bed यहाँ पर इंसर्ट करा लिए मैं बना नहीं रहा हूं यहाँ पर इस block मुझे क्या करना है edit करना है या तो मैं इसको explode कर दूँ explode करने कवाद जो कि मुझे changes करने कर दूँ लेकिन उससे क्या होगा यह जो block की property यह खो देगा यहाँ पर इसको block editor में जाना तो block editor की short की जो होती हो B E Enter यहाँ पर block edit का option आ जाएगा देखो edit block definition की window pop-up होगा यह आपके सामने अब block का नाम क्या है bed queen अब जैसे यहाँ बेट queen को select करोगे यहाँ पर आपका block बन के आ जाएगा और यहाँ पर आपको करना है ok तो जैसे ok करोगे देखो यहाँ पर block editor की यहाँ पर menu में आप आ गया याँ यहाँ एक extra tab add होगे block editor फिर यहाँ पर सारे आपके block editor की option और फिर यहाँ पर आपके constant parameter सारे सारे आपके parameters यहाँ पर मिल जाते है commands अब for example simple सा में देखता है आप block rate कैसे करेंगे for example मुझे क्या करना है इसके यह जो curves है इसमें यहाँ पर fillet apply करना है तो पहले तो हम यहाँ पर dimension measure कर लेते हैं इसकी dimension कितनी है तो यहाँ से जहां तक कि dimension इसकी ह आपकी 80 तो यहाँ पर जो aロette तो मुझे का कि मॏलिजे पर चुर्ड द संधे किया और अधिए और पर यहाँ प्रोफ के द साल नगर्अ खुन ₹茉?!" सो इसके बीच में और इसके बीच में तू का रेडियस और इसके बीच में इसके बीच में सेम इसे तरह इधर दे देता है इस तरह से दुब मेरा यहाँ पर एडिटिंग में कर सकता हूँ फिर यहां पर मुझे इसमें क्या करना है, यहां भी फिलेट करना है, यहां भी फिलेट करना है, यहां भी फिलेट कर सकता है, फिर हैच करना है, बाके सारे उप्शन जैसे आपके सेम वैसे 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 काम करेंगे, यहां पर मैंने हैच लिया, यहां मैंने हैच लिया, यहां जो भी आपने यहाँ पर ब्लॉक बनाया होगा यह उत्माइटिकल इस तरह से चेंग हो जाएगा अब for example यहाँ पर आपने multiple block इस तरह से यह जो block है इसको मैं copy कर लेता हूँ CEO intercept के और यह मैंने इस तरह से यहाँ पर copy कर रखा है अब मुझे क्या करना है कि एक को मुझे अगर आपने यह block से ना बनाया होता तो आपको बार-बार सम्मे चेंज करना परता अब यह आपने block को बनाया तो क्या होगा देखो हमने यहाँ पर लिया block editor इस block को select किया और मुझे माली जे यहाँ पर इसकी sheet है, sheet मुझे hatching करनी है तो मैंने hatch लिया और इस तरह से मैंने hatch कर दिया close किया, save changes, तो एक में देखो आप करोगा यहाँ पर सम्मे हो जागा यानि कि आपको बार-बार करने के जुरात नहीं होती है तो यह भी एक plus point होता है आपका block का तो इस तरह से आप यहाँ पर block editor का use कर सकते हो जो second topic है आपका यह है dynamic block तो dynamic block पहले होता क्या है, मैंने last video आपको बता रखा है, आपको बता देता हूँ तो यहाँ मैं अगर control 3 दबाता हूँ तो यहाँ पर tool palette open हो के आता है तो यहाँ पर architecture time में for example मैंने यहाँ पर एक vehicle लिया और इस vehicle को मैंने यहाँ पर place कर दिया तो यहाँ पर tool palette open कर देता हूँ अभी इस vehicle को अगर मैं select करता हूँ तो यहाँ पर देख़ए एक option आता है visibility, इसको visibility गोलता है इसको आप click करोगे तो यहाँ पर देखो इसी कार के यहाँ पर multiple views stored है यानि कि एक ही block के अंदर आपके अलग-अलग parameters है यानि कि कोई भी block है अगर आप उसमें dimension में changes कर सकते हो तो को क्या गलाता आपका इक तरीके से dynamic block तो आज का जो topic है हम देखेंगे dynamic block बनाना कैसा यानि कि dynamic block में भी sub-categories होती है तो जो पहला आपका topic रहेगा यह visibility यानि कि यह जो आप यहाँ पर देख रहे हो यह कैसे बनेगा बाकि और भी मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे for example मैं यहां पर दोर लिया यह जो इस तरह से place किए अब यहां पर देखो क्या क्या option आ रहा है यह तो आपका visibility हो गया कितने degree आपको इसको open करना है फिर यहां पर देखआपका flip का option आ रहा है तो यह सारे option आपके जो आते हैं स्केल का उप्षिन आ रहा है यह सब दाइनमिक ब्लॉक के थुरू आते हैं तो यह कैसे-कैसे बनता है तो एक-एक टॉपिक करके मैं आपको बता हूँ तो पहला टॉपिक है यह आपका विजबिट है तो चलिए इसको बना के स्टार्ट करता है इसको मैं डिलेट कर दिया तो सबसे पहले उसके लिए मुझे एक डॉर बनाना पड़ेगा तो मैं जल्दी से डॉर बना लेता हूँ यहापए दी लिया door, pick point, मैंने यहाँ से pick कर लिया इसको, select object, इस object मैं select किया, enter, और इसको retain करना है, ठीक है, और यहाँ मैं इसको ok कर दिया, आपका यहाँ पर block बन गया, आप क्या करना, आपको block editor में जाना है, be, enter, यहाँ पर मैंने door नाम से block किया, इसको मुझे edit करना है, यहाँ पर block editor में आगे, अप क्या करना है, यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर, side में देखो जो आपको block authoring palettes आ रहा है, यहाँ पर parameters में आना है, parameters में यहाँ पर दिखे एक parameter आ आपका आ रहा है, visibility, इस visibility को आप यहाँ पर click करियो, कहीं भी जाके इसको place कर दिया, simple, इस तरह से अपक point दिया है, यह आपका, इसका origin क्या है, 0,0, अगर आपको coordinate system में problem है, तो इस जो आपका autocad का session है, इसका tutorial 1 और 2 देखेगा, तो इसमें आपको coordinate clear हो जाएगा, कि autocad के सार से coordinate पर काम करता है, तो अभी क्या करना है, visibility में प्रेस कर दिया, यहाँ पर side में option आता है, visibility का, तो सब इसका नाम, door 2.5 fit, फिर यहाँ पर visibility state इसको rename कर देते है, door 3 fit, और एक और नया बना लेते है, door 3.5, fit, यानि कि 3.5 fit, और इसको okay कर दिया, अभी जो आपका बना हुगा, icon सा बना हुगा, 3 fit, यानि कि मैंने 3 fit पे गया, और इसको मैंने क्या कर दिया, set current, 3 state बन गही, ठीक है, okay कर दिया, इसको 3 fit को मैंने set current कर दिया, ठीक, फिर यहाँ पर देखो कि आपका, इस तरह से यहाँ 3 fit लिया मैंने, इसको मैं क्या कर देखो, copy कर देखो, यानि इसको मैंने select किया, या फिर मैं लबाता हूँ, control, shift, c, base point, 0, 0, 0, 0 दीजेगा, pick मत करेगा, तो वहाँ पे आपका एक जो equation बहुर अच्छा आएगा, फिर select object, इस object को मैंने select किया, और enter, यहाँ पे आपका object copy हो ग collect करके क्या करना है, इसको, make invisible, make invisible मैंने किया इसको, अभी जो आपने वहाँ पे copy किया, तो इसको क्या करना है, again, paste, यानि की control V, click, इसको कहा पे पे पेस्ट करना है, फिर से जहां से आपने pick किया, रखास pick किया था, 0, 0 से, इस तरह से 0, 0 पे पे पेस्ट हो गया, अभी से या, stretch, s, enter, इस object को इने select किया, इस तरह से, अब यहाँ पे जैसे भी आपको normal आपको कोई भी object बना रहा है, आप यहाँ पे बना सकते हो, तो यहाँ आप मुझे change करना है, तो change मैंने इस तरह कम कर दिया, फिर s, enter, stretch again, इसको मैंने select किया, और change इसको मैंने कम कर देता हूँ ठीक है, फिर यहाँ पे मुझे arc लेना है, तो मैं होम पे जाता हूँ, start in direction, start point, end point, और direction, फिर यहाँ पे dimension linear, this point से, this point है, तो फिर चेंज का door बना है आपको, फिर again यहाँ पे आप, block editor पे आप, फिर यहाँ पे आप, door 3.5 feet, याने के 3 feet, यहाँ फिर से 3 feet का बना हुआ है, त hide, make sure कि आप इसको hide कर दो, अगर इसको आप changes कर दोगे, तो आपका main block है, वो change कर जाएगा, तो इसको मत करना कभी भी, तो make invisible again, sorry, make invisible, select कर लीजिये, select करने बात, make invisible, फिर जो मैंने copy किया, तो इसको paste, control V से, कहाँ paste करना है, 0,0 पे, then again भही चीज, stretch का माद देंगे, s enter, इसको मैंने select किया, और इसको मझे कितना बढ़ाना है, change, change मैंने इसको बढ़ा दिया, फिर same इसे तर, stretch इंज, s enter, इसको मै आर को मैं delete कर देता हूं, फिर आर क मैंने लिया, start and direction, और start, end, directions, मैंने आर को बना ली, तो इसको तीन फिर चेंज का, फिर यहापकी बन गई, complete, final, अभी क्या करना है, इसको close, close block, enter, और safe changes to door, tick, block को insert करने के लिए, I enter, I enter करने के बाद, यहापे मेरा door block था, इसको मैंने okay कि अगया, और मैंने इसको यहाप इस तर से place कर दिया, ठीक, अभी इस block को आप select करोगे, यहाँ देखो इस building का option आगया, इसको आप select करोगे तो देखो door 3 feet, door 2.5 feet, door 3.5 feet, इस तरह से यहापे आप multiple blocks एक ही block में store कर सकते हो, so I hope आपको यह video पसंद आया होगा, video पसंद आया है तो वीडियो को like ज़रूर करिएगा, video से लेटल अगर कोई भी doubt है तो निचे comment box में comment करके ज़रूर बताइएगा, आगे और ऐसे videos देखने के लिए चैनल को subscribe करिए and don't forget to follow me on Instagram and Facebook, तब तक के लिए thank you so much उसतो, we'll tell you next video, have a good day.